नमस्कार मित्रों, Sociology with Dhruv Dixit channel में आज आपके साथ मैं महिलाओं के काम की बात करूँगा। एक रिपोर्ट आई है, बिना वेतन के तेईस लाख करोड़ का काम करती हैं महिलाएँ। जी हाँ, तेईस लाख करोड़ का काम करती हैं महिलाएँ भारत में बिना वेतन के, फ्री ऑफ कॉस्ट। एक ऐसा बताया गया है कि जो गृह कार्य है, घर के कार्य हैं, इसमें महिलाएँ की इतनी ज़्यादा दक्षता रहती है कि वो अपनी सभी आर्थिक गतिविधियों से दूर हो जाती हैं और बिना किसी वेतन के अवैतनिक रूप से वो इतना सारा काम करती हैं कि उन्हें फिर दूसरे किसी काम करने के लिए समय ही नहीं मिलता। भारतीय महिलाएँ इक्यावन परसेंट, इक्यावन परसेंट जी हाँ, समय अवैतनिक कार्यों में बिताती हैं। चौबीस घंटे का फिफ्टी परसेंट उनका काम अवैतनिक कार्यों में रहता है। अवैतनिक देखभाल को मान्यता प्रदान करना बहुत जरूरी है ताकि उनको श्रम बल में उचित स्थान मिले। इक्यावन परसेंट अवैतनिक। आज ही समाचार पत्र पढ़ रहा था, भारतीय स्टेट बैंक की रिसर्च टीम ने गणना की है। वो कह रहे हैं कि महिलाओं का जो बिना वेतन दिया जाने वाला काम है वो सकल घरेलू उत्पाद जीडीपी का 7.5 परसेंट, अब बताइए सात दशमलव पाँच परसेंट सकल घरेलू उत्पाद है जीडीपी का। महिलाओं के घरेलू कामकाज को पारंपरिक आर्थिक गतिविधियों से बाहर रखा जाता है और उन्हें उत्पादन के जो योगदान है, उत्पादन के योगदान, उनका योगदान है जो उत्पादन में या किसी कार्य में, उसको आर्थिक उत्पादन के दायरे में रखते ही। रिपोर्ट बता रही है कि लेबर मार्केट, श्रम बाजार में महिलाओं की दशा को समझने के लिए, अगर आप महिलाओं की दशा को समझना चाहते हैं तो उनके अवैतनिक, बिना वेतन के, बिना सैलरीज के जो काम करती हैं उसे समझना आवश्यक हो। जिस जनवरी से दिसंबर 2019 में एक सर्वे कराया था एसबीआई ने, उसके डाटा का उपयोग किया गया है। आईआईएम अहमदाबाद ने भी रिसर्च की है। वो कहते हैं अवैतनिक घरेलू काम पर पुरुषों के मुकाबले महिलाएँ रोज ढाई गुना ज़्यादा समय देती हैं। जी हाँ, ढाई गुना ज़्यादा। पुरुष भी करते हैं अवैतनिक काम, लेकिन ढाई गुना महिलाएँ उनसे ज़्यादा काम करती हैं। और शोध बताती है पंद्रह से साठ साल की महिलाएँ रोज सवा सात घंटे, सेवन पॉइंट वन फाइव घंटे अवैतनिक घरेलू कार्य करती हैं। ये पंद्रह से साठ साल की महिलाओं का है। और पुरुष जो हैं सिर्फ दो ढाई घंटे ही समय देते हैं। अगर महिलाओं को इसका पैसा मिलने लगे, हर महीने से पाँच से आठ हज़ार रुपये मिलते हैं, तो आप देखिए कि उनका कितना काम हो सकता है।
पाँच से आठ हज़ार रुपये हर महीने अगर उनको मिलने लगे तो उनको बहुत कुछ काम हो सकता है। लेकिन जिस एसबीआई की रिपोर्ट की बात कर रहा हूँ, ये कहती है कि छः साल उससे अधिक की महिलाएँ <clears throat> जो घरेलू कामकाज करती हैं, उसमें सेवन पॉइंट टू घंटे यानी चार सौ बत्तीस मिनट बिना वेतन के काम करती हैं। इस तरह से एवरेज जो है आठ घंटे के हिसाब से अगर उनको वेतन दिया जाए कि एक महिला जो आठ घंटे काम करती है, सेवन पॉइंट टू तो बिना वेतन का है, अगर उसका औसत वेतन भी लगाया जाए तो गाँव की महिला को पाँच से आठ हज़ार रुपये महीने का मिल सकता है और शहर की महिलाओं को आठ से दस हज़ार रुपये मिल सकता है। ये जीडीपी में सेवन पॉइंट फाइव परसेंट का योगदान है। ग्रामीण महिलाएँ, ग्रामीण क्षेत्रों की जो महिलाएँ पाँच फीसदी और शहरी क्षेत्र में तीस फीसदी महिलाएँ घरेलू काम के अलावा मजदूरी भी करती हैं। जहाँ उनको अपने घरेलू काम भी करना पड़ते हैं और मजदूरी भी करना पड़ती है। बहुत से घरों में जो घर के काम करती हैं बाई लोग, वो अपने घर के सारे काम करने के बाद आती हैं, फिर पैदल एक घर से दूसरे घर, तीसरे घर चलती रहती है दिन भर और फिर लेट नाइट पहुँचती है। तो ये शहर में तो थर्टी परसेंट महिलाएं हैं, गाँव में भी वो खेत वेत में काम करने जाना पड़ता है तो पाँच परसेंट है, गाँव में उनकी संख्या कम है, परसेंटेज कम है, लेकिन शहर में थर्टी परसेंट महिलाएं काम करती हैं। अर्थव्यवस्था में अवैतनिक महिलाओं का कुल योगदान बाईस दशमलव सात, अर्थव्यवस्था जो हमारी है उसमें अवैतनिक महिलाओं का कुल योगदान लगभग बाईस दशमलव सात लाख करोड़ का है, जो भारत की जीडीपी का सेवन पॉइंट फाइव परसेंट है। छोटा मोटा आंकड़ा नहीं है। इसमें गांव की जो महिलाएं हैं फोर्टीन पॉइंट सेवन लाख करोड़ रुपए दे रही हैं और शहरी क्षेत्र की महिलाएं आठ लाख करोड़ का योगदान करती हैं। ये भी एसबीआई की रिपोर्ट आई है और आप देखिए कहीं ना कहीं हमें इस पे सोचना होगा। हम कहते हैं महिलाएं कुछ नहीं करती, घर में बैठी रहती हैं, मोबाइल पे चैटिंग करती रहती हैं, फिल्म देखती रहती हैं, लेकिन सर्वे की रिपोर्ट लेटेस्ट है, जनवरी से दिसंबर 2019 के बीच की रिपोर्ट है, जो बता रही है कि हमारे यहाँ बगैर वेतन के तेईस लाख करोड़ का काम करती हैं महिलाएं और हम कहते हैं कि वो कुछ भी नहीं करती। इसलिए हमें अपनी सोच को बदलना होगा, नज़रिए को बदलना होगा, महिला के योगदान को मानना होगा और महिला के योगदान के लिए मेरे सबसे निवेदन है कि वो अवैतनिक रूप से जो काम कर रहे हैं उनके लिए कहीं ना कहीं दो बोल प्यार के बोलें और उनके काम का आकलन करें, तो आप देखिए आपकी गृहस्थी कितनी अच्छी होगी, आपकी लाइफ कितनी अच्छी होगी, बिना किसी चिड़चिड़ाहट के वो आपका काम करते हैं। आपको वीडियो कैसे लगा इसे लाइक कीजिए और शेयर कीजिए।